नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज का हमारा जो टॉपिक्स है वो टॉपिक है वो है बायोम्स का। बायोम्स हम पढ़ रहे थे, इसमें हम तीन पार्ट्स को कर चुके हैं। स्थलीय बायोम में हम सबसे पहले वनीय बायोम पढ़ रहे थे और वनीय बायोम के अंतर्गत हम तीन पार्ट्स को कर चुके हैं। पहला है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन बायोम, फिर दूसरा था हमारा उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन बायोम और तीसरा था हमारा भूमध्य सागरीय या फिर रूम सागरीय वन बायोम। इन तीनों के बारे में हम पढ़ चुके हैं। जो आज हमारी बारी है वही हम बायोम्स पढ़ेंगे। इसके अंतर्गत हमने इनका डिवीजन किया था और वनीय बायोम हम पढ़ रहे थे और आज जो बारी है हमारी वो एक तो टुन्ड्रा बायोम पढ़ने वाले हैं हम स्थलीय बायोम के अंतर्गत ही, और एक बचा हुआ इन चारों में से टैगा या कोणधारी वन बायोम पढ़ने वाले हैं। इन तीनों को हम पहले ही कर चुके हैं, मानसूनी, रूम सागरीय और विषुवत वन बायोम को हम पहले ही कर चुके हैं। तो आज हमारी बारी जो है वो पढ़ने की है टुन्ड्रा और टैगा वन बायोम। इन सब इनको आपस में हम रिलेट करेंगे मैप पर कि मैप पर कहाँ पर इनकी स्थिति है, और इसे मैंने शेडेड भी किया हुआ है और इनके आपस में फिर हम कंपैरिजन भी करेंगे लास्ट में, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो हम पढ़ने वाले हैं वो है टैगा या कोणधारी वन बायोम। इसे इसका जो विस्तार है वो कहाँ पर है, 50 डिग्री से लेकर 65 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक। अगर ये पृथ्वी है हमारी तो हमने यहाँ पर एक 50 डिग्री की लाइन जो ली अक्षांश और यहाँ पैंसठ डिग्री अक्षांश, इन दोनों के बीच में ये बायोम पड़ेगा, जहाँ पर ये किस किस स्थिति में है, कहाँ पर, एक तो आपका उत्तरी अमेरिका में पड़ता है और दूसरा आपका यूरोप और एशिया वाले पार्ट में पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये बायोम फैला हुआ है। और अगर इसकी बात करें, इसे कोणधारी वन बायोम क्यों कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो वृक्ष हैं वो त्रिभुजाकार आकार के पाए जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर स्नोफॉल सर्वाधिक होता है और स्नोफॉल होने के कारण जो यहाँ पर स्नो इनके ऊपर ना रुके, इस वजह से वो त्रिभुजाकार पाए जाते हैं और इससे बर्फ उनकी नीचे गिर जाए, ठीक है। तो आपको ये भी याद रखना है। अब यहाँ पर वर्षा की बात करें तो वर्षा यहाँ पर 35 से 75 सेंटीमीटर होती है एक साल में। वार्षिक वर्षा जो है ये आपकी 35 से 75 सेंटीमीटर तक होती है। और यहाँ पर वनों की बात करें तो इनके पत्तियाँ मोटी, कठोर एवं छाल इनकी मोटी होती है, ठीक है, ये आपको याद रखने हैं। अब इनका क्षेत्र जो है, अगर कहाँ कहाँ ये बायोम्स पाए जाते हैं, एक तो पट्टी के रूप में कनाडा में, नॉर्वे में एंड साइबेरिया में। साइबेरिया जो है रूस का एशिया वाला पार्ट होता है, उसे ही हम साइबेरिया बोलते हैं। देखिए हम मैप पर समझते हैं तो ये तो हो गया आपका कनाडा, आप जैसे यहाँ देख पा रहे हैं ये हो गया कनाडा वाला रीजन। और यहाँ पर इससे ऊपर अगर हम बात करें तो ये नॉर्वे वाला रीजन हो गया, और ये इससे आगे हम एशिया में रूस वाले पार्ट में चलेंगे तो ये साइबेरिया हो गया। तो ये इसके पार्ट हैं जहाँ पर ये बायोम पाया जाता है। किस अक्षांश के बीच में, पैंसठ से सॉरी पचास से पैंसठ डिग्री उत्तरी अक्षांश के बीच ये बायोम पाया जाता है, ठीक है। अब यहाँ के प्रमुख वृक्षों की बात करें तो यहाँ पर प्रमुख वृक्ष हैं स्प्रूस, पाइन, फर, लार्च, चीड़, देवदार। और यहाँ पर अधिकतर जो वृक्ष पाए जाते हैं ये मुलायम लकड़ी वाले पाए जाते हैं, और मुलायम लकड़ी का पाए जाने की वजह से यहाँ पर कागज उद्योग भी सर्वाधिक होता है। कनाडा जो है, मैंने कनाडा आपको बताया, ये कागज उद्योग में विश्व में नंबर वन पर है। और यहाँ पर एक इसकी सिटी है, वो आपको कमेंट में बतानी है, एक सिटी है जो कागज उद्योग के लिए फेमस है, जहाँ पर सर्वाधिक कागज का उत्पादन होता है, वो आप कमेंट में बताएंगे।
ठीक है, तो आपको ये चीज़ समझ में आई होगी कि कहाँ पर ये टैगा वन बायोम पाया जाता है। नॉर्थ अमेरिका में, यहाँ कनाडा वाले रीजन में, और यहाँ पर साइबेरिया और नॉर्वे में एक पट्टी के रूप में। देखिए जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ये एक पट्टी के ही रूप में, ठीक है, पचास से पैंसठ डिग्री उत्तरी अक्षांश यानी नॉर्थ लैटिट्यूड के बीच में। अब इसमें जो है हम थोड़ा सा और चर्चा करें तो इसी बायोम में पृथ्वी का शीत ध्रुव कहलाने वाला एक नगर है बरखोयांस्क। ये कहाँ पर है? रूस के एशिया वाले पार्ट में, यानी कि साइबेरिया में। वो सबसे ज़्यादा ठंडा स्थान है पृथ्वी का, इसी वजह से पृथ्वी का शीत ध्रुव भी कहते हैं। यहाँ पर जो वर्षा होती है, वर्षा साल भर यहाँ पर स्नो के रूप में होती है, स्नो यानी कि हिम के रूप में, यानी बर्फ के रूप में। इस प्रदेश में यहाँ पर इस बायोम में शंक्वाकार वनों की उपलब्धता है। देखिए शंक्वाकार वन पाए जाते हैं यहाँ पर, और इन्हें साइबेरिया में टैगा कहा जाता है, इसी वजह से इस बायोम को टैगा बायोम इसका नाम रखा गया है। ठीक है, और ये वृक्ष सीधे, लंबे, पतले और नुकीली पत्तियों वाले होते हैं। ये आपको याद रखें नहीं रखें कोई दिक्कत नहीं। देखिए इन वनों को हम बोरियल वन भी कहते हैं। जो टैगा वन है इन्हें हम बोरियल वन भी कहते हैं। इसे आप याद रखना चाहें तो याद रख सकते हैं। और यहाँ की मिट्टी जो है वो पथरी पथरीली पाई जाती है और इसी वजह से इसे धूसर या पौरजाल मिट्टी भी कहा जाता है। अगर यहाँ पर हम जीव जंतुओं की बात करें तो यहाँ का जो प्रमुख जीव जीव है वो है रेनडियर। आपने रेनडियर देखा होगा, ठीक है। और बाकी हैं कैरिबू है, वीवर है, हिरन है, बारासिंगा है, रीछ, लोमड़ी और भेड़िया। लोमड़ी ये बर्फ में रहने वाली लोमड़ी होती है, नॉर्मल मैदानों में रहने वाली नहीं, ठीक है, भेड़िया भी। अब शीत ऋतु में कुछ पक्षी ऐसे होते हैं जो साइबेरिया से भारत में शरण लेते हैं। वहाँ पर अधिक ठंड पड़ती है तो ठंड से बचने के लिए वहाँ से प्रवास करते हैं और भारत की तरफ आ जाते हैं। और जैसे ही यहाँ पर भारत में ग्रीष्म ऋतु आती है, यानी थोड़ी सी ठंड और आती है, तो वापस फिर साइबेरिया में लौट जाते हैं, ठीक है। तो ये हो गए आपके टैगा के बारे में। अब टुन्ड्रा बायोम के बारे में पढ़े हम तो इसका जो विस्तार है, इसका विस्तार आपका उत्तरी गोलार्ध में पैंसठ डिग्री अक्षांश से उत्तर में, यानी कि जहां आपका टैगा वन बायोम था, टैगा वन बायोम के ऊपर चले हम तो वहां आर्कटिक महासागर का वह हिस्सा जो बर्फ से ढका हुआ होता है। पैंसठ डिग्री अक्षांश के ऊपर आर्कटिक महासागर का वह हिस्सा जो बर्फ से ढका हुआ होता है वही टुन्ड्रा बायोम कहलाता है। क्षेत्र कौन कौन से हैं इसके? एशिया है, यूरोप है और उत्तरी अमेरिका के उत्तरी भागों में, सबसे नदर्न पार्ट में। जैसे हम मैप पर समझें तो यहाँ पर आप ये रीजन देख पा रहे होंगे। देखिए ये नॉर्थ अमेरिका वाला रीजन है, बिल्कुल उत्तरी पार्ट में। यहाँ पर आर्कटिक ओशियन है, ये वाला आर्कटिक ओशियन है, ये आर्कटिक ओशियन वाले ही पार्ट है। यहाँ पर जितनी बर्फ ढकी जमी हुई होती है यहाँ पर, तो ये पार्ट हो गया। एक तो ये कनाडा वाला रीजन, और ये कहाँ पर यूरोप वाला और एशिया वाला पोर्शन। यहाँ पर नॉर्वे से ऊपर देखेंगे यहाँ पर तो ये फिनलैंड की तरफ यहाँ पर पाया जाता है आपका टुन्ड्रा बायोम। यहाँ अगर वनस्पति की बात करें तो यहाँ वनस्पतियाँ बहुत ही कम उगती हैं और वहाँ पर उगती हैं जहाँ पर बर्फ़ होती है। देखिए बर्फ़ है, जो बर्फ़ का ढेर जो होगा आपका वो हवा को रोकेगा, जहाँ हवा को ठंडी हवाओं को आने से रोकेगा उसके साइड में यहाँ पर वनस्पतियाँ उगती हैं। और वो किस रूप में उगती हैं? झाड़ियों के रूप में उगती हैं। और इन्हीं झाड़ियों को हम क्या कहते हैं? आर्कटिक विलो कहते हैं। आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि आर्कटिक विलो किसे कहते हैं, तो आपको बताना है ये, ठीक है। जब गर्मी में यहाँ बर्फ़ पिघलती है तो लाइकेन, लाइकेन आप जन-, जानते होंगे, जिसे हम मॉस भी बोलते हैं, काई, बर्च एवं एल्डर ऐसे छोटे-छोटे पौधे उगते हैं जो कि रेनडियर का प्रमुख भोजन है। रेनडियर मैंने आपको बताया था वो इन्हीं को खाता है, लाइकेन, काई, काई आप सभी जानते होंगे, आपने देखी भी होगी, ठीक है। अब यहाँ पर जीव जंतुओं की बात करें तो रेनडियर है, पोलर बियर है, आर्कटिक लोमड़ी है, मस्क है, बैल, भेड़िया, सील, वॉलरस, पोलर बियर, ये आप सभी जानते हैं यहाँ पर पाए जाते हैं। अब इसका हम रीजन देखें तो रीजन कौन सा है आपको मैं बता चुका हूँ। और अगर हम आगे थोड़ा सा और बात देखिए, यहाँ पर कनाडा वाले रीजन में ऊपर नॉर्थ पार्ट में, यहाँ फिनलैंड और यहाँ साइबेरिया का बिल्कुल ऊपरी वाला पार्ट, ठीक है, ये आपको याद रखने हैं। अब टुन्ड्रा बायोम में मानव जीवन की बात करें तो इसमें जनजातियां रहती हैं, तीन जनजातियां फेमस हैं। एक तो एकिस्मो, एकिस्मो कहाँ पर है? उत्तरी अमेरिका और ग्रीनलैंड में। तो देखिए उत्तरी अमेरिका कौन सा है? ये वाला। और ग्रीनलैंड कौन सा है? ये। ग्रीनलैंड जो द्वीप है विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है और इस पर डेनमार्क का अधिकार है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अब दूसरी जो है वो है लैप। लैप कहाँ के हैं? फिनलैंड के निवासी हैं, वो भी आदिवासी। तो फिनलैंड कहाँ पर है आपका? यहाँ पर, ये फिनलैंड के निवासी हैं, ठीक है। अब आए याकूत। याकूत जो है वो साइबेरिया के आदिवासी निवासी हैं। साइबेरिया कहाँ पर है? साइबेरिया यहाँ पर है। तो यहाँ पर जो आदिवासी निवास करते हैं इस हिस्से में, उसे हम बोलते हैं याकूत। अब यहाँ अगर हम घरों की बात करें तो यहाँ पर बर्फ़ के बने घर होते हैं, इन्हें ही हम कहते हैं इग्लू, ठीक है। बर्फ़ से घर बनाए जाते हैं, इन्हें हम इग्लू कहते हैं। और देखिए यहाँ पर जानवरों का शिकार करने के लिए हारपून और तीर कमान का यूज़ किया जाता है, जो मैंने आपको इसमें फोटो पे दिखाया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर ये एक प्रकार की नाव का भी प्रयोग करते हैं जिसे हम याच बोलते हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है। ये शिकार करने के लिए एक नाव का प्रयोग करते हैं जिसे हम याच बोलते हैं। और देखिए एक चीज़ और याद करने वाली है, इग्लू की जो छतें हैं उन पर कालीनों का प्रयोग किया जाता है और वो कालीन उत्तर प्रदेश के भदोही जनपद से भी एक्सपोर्ट होती हैं, ठीक है, ये आपको याद रखनी चीज़ें। तो ये हो गया आपका टुन्ड्रा बायोम। अगर हम इन दोनों बायोम्स का कंपैरिजन करें मैप पर तो वो आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा। तो यहाँ पर नीचे जो रेड कलर में आप देख पा रहे हैं ये टैगा बायोम है, जितना भी यहाँ साइबेरिया वाला हिस्सा हो या फिर उत्तरी अमेरिका वाला हिस्सा हो, ये है आपका टैगा। और जितना ही ग्रीन शेडेड रीजन है ये आपका कौन सा है, ये टुन्ड्रा बायोम है। तो आप इस तरह से इन्हें आपस में रिलेट कर सकते हैं। टुन्ड्रा बायोम जो है वो टैगा के ऊपर पाया जाएगा और मैं आपको बता चुका हूँ 50 डिग्री से 65 डिग्री तक तो टैगा और 65 डिग्री से पोल्स तक, पोल्स यानी 90 डिग्री तक आपका कौन सा होता है, वो है टुन्ड्रा बायोम, ठीक है। ये दोनों आपको याद रखने हैं, नीचे टैगा ऊपर टुन्ड्रा।
तो ये आज की हमारी वीडियो थी। इसमें आप उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी करें। और अगर आपका कोई सजेशन है तो वो कमेंट में ज़रूर बताएं, जिससे हम अपनी वीडियो में अप्लाई करें और हमारी वीडियो और भी अच्छी हो सके। ठीक है, आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।